जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करने वाली हूं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का वीडियो, क्योंकि आज मैं बताने वाली हूं शुक्र जो राशि परिवर्तन कर चुके हैं उनका प्रभाव इन चार राशियों पर बेहद ही शुभ पड़ने वाला है, मालामाल करने वाला है और कुछ राशियों के लिए यह अशुभ प्रभाव भी लाएगा। तो दोस्तों, जब कोई ग्रह एक राशि से बदलकर दूसरे राशि में जाते हैं तो उसे कहते हैं राशि परिवर्तन। 22 जनवरी 2023 को शुक्र कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं। चार ऐसी राशियां हैं जिस पर इसका प्रभाव बेहद शुभ फलदायी पड़ेगा। क्यों? तो सबसे पहले ये जानिए कि शुक्र बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रह है। ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं एक निश्चित समय पर। शुक्र की बात इसलिए कर रही हूं क्योंकि शुक्र मामूली ग्रह नहीं है। क्यों? शुक्र वैभवता का प्रतीक है, शुक्र आपके लग्जरी लाइफ का प्रतीक है, शुक्र आपके वैवाहिक जीवन, पारिवारिक संबंधों का प्रतीक है। शुक्र मीडिया के क्षेत्र में हो, मॉडलिंग के क्षेत्र में हो, फिल्म के क्षेत्र में हो, आकर्षण की बात हो तो शुक्र की बात होती है, कपड़ों की बात हो, सुंदरता की बात हो तो शुक्र की बात होती है। यानी कि आज का जो समय है वो है दिखावे का समय और इस समय में शुक्र बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह है जो इन चीजों के लिए रोल करते हैं। तो शुक्र का अच्छा होना बहुत जरूरी हो जाता है हर किसी के लिए। जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हो उस फील्ड में आपका अच्छा दिखना, आपका पर्सनैलिटी अच्छा होना, आपके जीवन में वैभवता विलासिता का होना, आपके सुख समृद्धि का होना बहुत जरूरी हो जाता है आपके लिए। तो शुक्र एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रह है जिनका आपकी राशि में अच्छा होना अच्छा माना जाता है। तो कौन से हैं वो चार राशियां जिस पर ये शुक्र इस बार मेहरबान होने वाले हैं? और ये भी बताऊंगी कि जिस राशियों पर शुक्र मेहरबान नहीं है तो आप उन्हें अपनी तरफ ला सकते हैं कुछ छोटे से उपाय करके। क्या करना है, कैसे करना है, वो सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर मेरी वीडियो पे पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि इस तरह की जानकारी मैं हमेशा अपने चैनल पर लेकर आती हूं जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि सबसे पहले उन चार राशियों के बारे में जिन पर शुक्र इस बार मेहरबान होने वाले हैं, और उसके बाद बताऊंगी कि ऐसा एक बहुत ही अचूक उपाय जिसे सिर्फ तीन शुक्रवार करने के मात्र से आप जिन सब के शुक्र कमजोर हैं, शुक्र मजबूत हो जाएंगे और जीवन में हर वो चीज देंगे जिसके शुक्र प्रतीक हैं। पहली राशि है दोस्तों मेष राशि। मेष राशि पे इस बार शुक्र मेहरबान होने वाले हैं, आपको मालामाल करने वाले हैं। आपके व्यापार में, आपके जॉब में वो आपको धन की प्राप्ति देंगे।
अगर आप किसी जगह अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें भी आपको फायदा होगा। एक जीवन के लिए, पारिवारिक रिश्तों के लिए शुक्र आपको बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। आप अपने परिवार के साथ क्वालिटी टाइम बिता पाएंगे। तो शुक्र आप पर इस बार बहुत अच्छे मेहरबान हैं, इसलिए इसका फायदा जरूर उठाइए। दूसरी राशि है दोस्तों मिथुन राशि। मिथुन राशि पे भी शुक्र इस बार मेहरबान होने वाले हैं। आपकी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी, पारिवारिक रिश्ते अच्छे हो जाएंगे, आपका जो पार्टनर है, आपकी शादीशुदा जिंदगी बेहतर हो जाएगी, आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो जाएगा। नौकरी और जॉब दोनों में ही आपको तरक्की देगा शुक्र और आपके जीवन में प्यार लेकर आएगा शुक्र। पैसा संबंधी समस्याएं खत्म हो जाएगी, चारों तरफ से पैसे का आगमन शुरू हो जाएगा। तीसरी राशि दोस्तों कर्क राशि। कर्क राशि वाले लोगों का भी व्यापार अच्छा हो जाएगा। नौकरी में है तो नौकरी में आपको चारों तरफ से आपको सफलता मिलेगी, वैवाही मिलेगी आपके काम की। आपका अगर आर्थिक कोई समस्या चल रहा है तो वो आर्थिक समस्या खत्म हो जाएगी, पैसे आने शुरू हो जाएंगे। और ये राशि परिवर्तन आपके जीवन साथी के लिए भी बहुत अच्छा होगा। आप उनके साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे, आपके पारिवारिक रिश्ते में मिठास भर जाएगी। तो आप जिनकी भी कर्क राशि है उनके लिए भी शुक्र बहुत अच्छा समय लेकर आए। अगली राशि है दोस्तों वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को भी शुक्र से बहुत फायदा होने वाला है। ये राशि परिवर्तन उनके लिए बहुत अच्छा समय लाने वाला है, क्योंकि उनके धार्मिक, उनके घर में धार्मिक कार्य होंगे, उनको मित्रों से सहयोग मिलेगा, जीवन साथी उनके साथ बहुत अच्छा जीवन साथी के साथ समय बीतेगा, मिठास भरे रिश्ते होंगे, घर में पारिवारिक रिश्ते अच्छे हो जाएंगे और व्यापार और नौकरी में भी आपको सफलता प्राप्त होगी। चारों तरफ से सफलता की बरसात होगी, ये भी कह सकते हैं। तो वृश्चिक राशि के लिए भी अच्छा समय है। तो दोस्तों ये थे वो चार राशि जिनका समय बहुत अच्छा जाने वाला है, क्योंकि शुक्र इन पर मेहरबान होने वाले हैं। लेकिन ये जरूर बता दूं कि हर किसी की कुंडली अलग होती है और कुंडली का अपना अपना प्रभाव होता है। शुक्र की स्थिति कैसी है और शुक्र किस स्थिति में आपके कुंडली में विराजमान है, वो भी फर्क पड़ता है, उस हिसाब से भी आपको फल मिलेगा। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि अगर आपकी कुंडली में शुक्र अच्छी स्थिति में नहीं है या फिर जो राशियों पर शुक्र का प्रभाव अच्छा नहीं होने वाला है वो कैसे अच्छा कर सकते हैं। तो कुछ उपाय जो आपके जीवन में बेहतर शुक्र का प्रभाव ला सकते हैं, जो मैं बताऊंगी। सिर्फ तीन शुक्रवार अगर आप ये कर लेते हैं, बहुत सिंपल, बहुत साधारण सा उपाय है, लेकिन बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली है। तो वो उपाय क्या है, आपको करना क्या है कि आपको शुक्रवार से ये शुरू करना है अगले तीन शुक्रवार तक। सबसे पहला काम आपको करना है शुक्र के beej mantra का जाप। शुक्र का beej mantra सुबह नहा धोकर आप बैठ जाएं, सफेद आसन बिछाकर सफेद कपड़े पहन लें तो ज्यादा बेहतर है। और उसके बाद आप shukra beej mantra का जाप ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः 108 टाइम आपको जाप करना है। सफेद रंग की कोई भी मिठाई शुक्र को चढ़ाते आपके जीवन में बहुत अच्छा परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा, शुक्र के प्रभाव अच्छे दिखने लगेंगे।
दूसरा काम करना है आपको, शुक्रवार के दिन ही आपको ये काम भी करना है। शुक्रवार के दिन आप जब भी खाने बैठें, दोपहर में, रात में, खाने के पहले ईश्वर को याद करें, शुक्र को याद करें और 5 बार या 7 बार आप यही बीज मंत्र ओम द्राम द्रीम द्रोम शह शुक्राय नमः बोलेंगे। उसके बाद भोजन को शुरू करेंगे, खाना शुरू करेंगे। दोनों टाइम आपको करना है, ये आप रोज भी कर सकते हैं, लेकिन शुक्रवार को तो बहुत जरूरी है। तीसरी बात का ध्यान रखना है, कोई भी टूटे हुए बर्तन को यूज नहीं करना है। ऐसे तो रोज नहीं यूज करना चाहिए, लेकिन शुक्रवार को खास ध्यान रखेंगे कि जैसे होता है कि अगर कप है चाय का और हल्का सा टूट गया है तो लोग उसे चला लेते हैं, लेकिन शुक्रवार को ध्यान रखना है कि ऐसे किसी भी बर्तन को यूज नहीं करना है। अगला काम क्या करना है, सुबह 2 रोटी गुड़ डाल के किसी भी गाय को खिला दीजिए। गौ सेवा सबसे बड़ी सेवा होती है और शुक्र को मजबूत करने का बेहतरीन उपाय है गाय को रोटी खिलाना। ये किसी इंपॉर्टेंट काम के लिए घर से बाहर आप निकलते हैं तो आपकी इच्छा होती है कि वो काम आपका बन जाए, तो जरूर बनेगा। बस करना ये आपको है कि निकलने के पहले मन में 5 बार शुक्र के इसी बीज मंत्र को आप दोहरा लें मन ही मन, और अपने काम में सफलता का धन्यवाद शुक्र को पहले ही दे दें कि मेरा जो काम है वो अब हो ही चुका है। और उसके बाद आप खुशी-खुशी घर से निकलें, आप देखिएगा कि आपका काम 100% होगा ही होगा। आप देखेंगे आपके जीवन में बहुत तेजी से बहुत कुछ बदलने लगेगा, चारों तरफ पॉजिटिविटी आने लगेगी। शुक्र वो ग्रह हैं जो आपके जीवन को बहुत बेहतर बनाते हैं, शानदार बनाते हैं, ये भी कह सकते हैं। तो शुक्र के ये छोटे-छोटे उपाय हैं, लेकिन आपका, आपके लिए बहुत कारगर है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक। आशा करती हूं कि आज की जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर तो बनता है। तो अगली वीडियो में फिर मिलूंगी ऐसे ही किसी विशेष जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.